यूपी के बलिया में छात्र संक्चुनाओं में दो गुटो के प्रत्याशी आमने सामने आ गए और भिड़ गए मुरली मनोहर टाउन महाविद्याले के चोराहे पर जहां दो छात्र गुट के कारेकरताओं में जम कर मार पीट हुई और गोली तक चल गई गोली चलने से चोराहे पर भगदर मच गई और वहीं घायल एक शात्र के कमर में गोली लगी है दो छात्र समर्थक बुरी तहरे से घायलों गए घायलों को वहां मौझूद छात्रों और पुलिस ने जिला अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया जहां गोली लगने से घायल युवक को डॉक्टर ने वारणासी ट्रामा सेंटर के लिए रेफर कर दिया है आपको बताते कि इस मामले में पुलिस ने गंभीरता से लेते हुए आरोपी शात्रों की गरफतारी चालू कर दी है जैसा आप सभी जानते हैं वल्या में चात्र सम चुनाव चल रहा है जिसमें आज चुनाव हो रहा है मद्दान के समय कॉलिज परिसर के बाहर दो गुट आपस में मिढ़ गए थे जिसमें से एक चात्र को गोली लगी है और हालकि उसकी स्थितिया भी बहुत चिंता जिनक नहीं है फिर भी उसको भी अच्चियो रहा किया गया है और दो चात्रों को अन्य चोटे आई हैं जो हार्ड औन ब्लंट आपजेक्ट से डॉक्टर्स द्वारा बताई जा रहे है शेश स्थितिया सामान नहीं बद्दान हो चुका है अब काउंटिंग की कारवाई कारब होगी बलिया से यह थी मौमशाद एमत की रिपोर्ट